नमस्कार, जैशी कृष्णा, मैं राकेश शिवानी अस्टो चैनल में आपका बहुत-बहुत स्वागत करता हूँ और जैसा कि आपको कुछ वीडियो से, लास्ट वीडियो से बता रहा हूँ कि कुण्डली में कुछ योग बनते हैं जिनको हम देख नहीं पाते और बहुत-णॉर्मली बन जाते हैं वो योग लेकिन हम समझ नहीं पाते और इसलिए प्रडिक्शन ठीक नहीं हो पाती तो कुंडली की prediction ठीक हो, accurate हो, authentic हो, तो उसके लिए जरूरी है कि कुंडली में कौन से योग बन रहे हैं, जो normally बनते हैं, तो कैसे उनके बारे में हम देखें, उनको कैसे देखें, तो पीछे मैंने आपको धन योग के बारे में बताया था, कि धन योग कैसे दिखा जाता है वो कौन से ऐसे योग होते हैं, जिसमें धन नहीं रुख पाता, जमा नहीं हो पाता धन, निर्धन योग से ये मत अर्थ समझे कि निर्धनता हो गई, कोई दरिद्रता हो गई, ऐसा नहीं है, ये शास्त्रों में इस तरह का word इस्तेमाल किया हुआ है, लेकिन इसका मतलब य इसमें कहा गया है कि यदि पहले, चौथे और नवे घर का मालिक, पहले घर का मालिक, चौथे घर का मालिक और नवे घर का मालिक, नवा घर जो है वो भागे घर है, चौथा घर सुख का घर है, पहला घर तो स्वेम का अपना होता है, तो पहले घर का मालिक, चौथे घर का और उसके पास पैसा रुख नहीं पाता अगर पहले लगन का स्वामी यानि लगनेश चतुर्तेश और नवमेश ये आठवे भार में बैठे हों तो ऐसे में पैसा रुख नहीं पाता दूसरे घर का स्वामी बारवे में हो और बारवे घर का स्वामी दूसरे में हो, ये भी हो सकता है, एक नियम यह भी है, कि दूसरे घर का स्वामी बारवे भाव में बैटा हो, और बारवे घर का स्वामी दूसरे भाव में हो, यानि दूसरे घर का स्वामी धन चला गया व्या द्सरे का सвामी तो बढर्वे में चला गया और उनको मारक ग्रह और देख रहा है तो और दोनों को मारग रह देखते हों तो दहनानी मिश्चित है पांचवे घर का मालिक छटे भाव में चला जाए पांचवे घर का मालिक संतान भाव का मालिक जो होता है संस्वामी वो छटे भाव में हो और गर का मालिक अस्टम भाव में आ जाए भागेश अस्टम में आ जाए इन दोनों को मारग रह देखते हों तो निश्चित रूप से धनानी होती है, अब मैं आपको बताओंगा विध्या विचार, कि विध्य के बारे में कैसे विचार करना है, बहुत सिंपल है, इसके भी कुछ नियम है, अगर चौते भाव में शुक्र हो, तो ऐसा आदमी गायन विद्या में बहुत विशारत होता है, बहुत प्रसिद्ध होता है, गायन विद्या में निपन होता है, ऐसा मनुष जिसके चौते भाव में शुक्र हो, यदि चौते भाव में बुद्ध हो, तो आप समझ जाएए कि आप एक बहुत अच्छे जोतिश बन सकते हैं यदि पांचवे घर में सूर्य हो और पांचवे घर में राहु बुद्ध हो तो ऐसा जातक भी जोतिश में निपुन बन सकता है या ऐसा डॉक्टर बन सकता है जो जहर की चिकिस्ता करने वाला होता है यदि पांचवे घर में सूर्य हो और पांचवे घर में राहु बुद्ध हो यानि पांचवे घर में सूर्य राहु बुद्ध हो तो ऐसा जातक भी निपुन जोतिश बन सकता है और विश्की चिकिस्ता करने वाला चतुर वैद्य होता है और नियम है यदि दूसरे घर में सूर्य और बुद्ध हो तो जोतिश विद्या विशारत हो दूसरे घर में अगर सूर्य और बुद्ध मिल जाए तो भी जोतिश विद्या में विशारत होता है यदि इन दोनों ग्रहों को शनी देखता हो गणित शास्त्र में प्रवीन होता है यदि सूर्य बुद्ध को शनी देखता हो तो ऐसा इंसान गणित शास्त्र में प्रवीन होता है यदि दूसरे घर में सूर्य और मंगल हो तो ऐसा इंसान तक शास्त्र में विशारत होता है त ये पांचे घर में सूर्य बुद्ध शनी हो ऊपर तो बताया था सूर्य बुद्ध और रहुकम ने बताया था पांचवे घर में इसमें तो कोई दो रायवाली बात नहीं है सूर्य भी सेप्रेटिव ग्रह है, शनी भी सेप्रेटिव ग्रह है, कंसीव नहीं होने देगा ठीक से, संतान की लिए तो समस्या है, बट वेदान्त शास्त्र का बहुत अच्छा ग्याता होगा, ये बात पक्की है, यदि सूर्य और बुद्ध एक साथ किसी केंद्र, त्रिकोर्ण या लाभ भाव में हों, सूर्य और बुद्ध एक साथ बैठे हों, और किसी भी केंद्र भाव में हों, त्रिकोर्ण भाव में हों या लाभ भाव में हों, केंद्र भाव कौन कौन से होते हैं हमारे, पहला, है यदि दूसरे घर में शुक्र हो तो ऐसा व्यक्ति काव्य प्रेवी होता है या कवी होता है वह अचा कौ प्यट होता है यहीं दूसरे घर में शुक्र हो लगा लिजी मिंग एक ब duda अच्छा कवी वने को दिराहु जंचम में हो। लखेघर्ग रहे के कुछ ना कुछ फायदे और यह न नुक्सान है। है किसी ह्ट हमें पाप-घ्रहूं का बैटنا नुक्सान भी है और व्हाइदे इसा॥ जियसे पीछे, नंद बूंहीं। कि सूर्य बुद्ध और शनी बैठे हों, तो ऐसा आदमी विदान्स शास्त्र में विद्याता होता है, विदान्स शास्त्र जानने वाला होता है, लेकिन वो संतान के लिए हानिका रखे, हायर एजुकेशन के लिए थोड़ा problem create कर सकता है, या बीच में विद्धान डाल सकता ह है उसके अंदर, तो यही है, यदि राहू पंचम में हो तो गूर भाव जानने वाला हो, ऐसा आदमी गूर भाव जानने वाला होता है, और ऐसी विद्धाओं में पारंगत होता है, जो बहुत कठिन हो, यानि इतनी कठिन कि साधारनतिया उनका अर्थ समझ में ना आता हो, यदि राहू पंचन में हो तो ऐसा आदमी बहुत ही गूर भाव जानने वाला होता है और ऐसी विद्याओ में पारंगत होता है जो बहुत ही कठिन होती है जो नौर्मली इनसान के समझ में नहीं आती चौथे घर में राहू हो तो माता की दिरगाई होती है चौथा घर माता का होता है यह हम जानते हैं अगर राहू वहां बैटा हो तो दिरगाई होती है माता की दूसरे घर में ब्रस्पती हो तो जातक वेद और विदानत का अच्छा ग्याता हो यदि कर्क या धनू या मीन का ब्रस्पती हो तो अवश्य ही ऐसा होता है ऐसे जातक का उसकी विद्धता के कारण सभा और सोसालिटी में अच्छा आदर होता है अगर दूसरे घर में ब्रस्पति हो तो जातक वेदा विदान तक जाता हो, दूसरे घर की बहुत importance है, दूसरे घर में शुक्र हो तो बहुत बढ़िया poet बनता है, यही दूसरे घर का स्वामी और ब्रस्पति केंद्रिया कोण में हो, दूसरे घर का स्वामी यानि सेकंड हो तो हमने बताया कि जातक तक शास्त का पंडित होता है अगर वहां मंगल के सासा चंद्रमा भी हो जातक बहुत गहन सुत्र होजाने वाला होता है तो यह था विद्या भावं तक हमनद बचार आगे वाली वीडियो में हम वानी के बारे में बताएंगे आपको आशा करता हूँ आपको समझ माया होगा समझ माया तो कांड रिलाइक कीजिगा सब्सक्राइब कीजिगा शेर कीजिगा इसके लावा हम एडवांस अस्टेलोजी रेमिडीज और प्रोफेशन इन सबकी क्लासिस स्टार्ट करने जा रहे हैं तो जो लोग जिस भी क्लास में इं जिगरत करा सकते हैं धन्यबाद जय शेक्रिशन